नमस्ते दोस्तों, फूट बीशा चैनल पर आप सभी का स्वागत है, तो दोस्तों आज है वारिस का मोसम, आज बनाऊंगी पियाज का पकवडी, अच्छे से बनाऊंगी कुर्खूरेदार बना के आप लोगों के दिखाऊंगे, दोस्तों पियाज पकवडी बनाने के लिए म सामक सलसु को तेर, तो पियाज पकवडी बनाने के लिए मैंने सारे समिक्री मिला लेती है, तो हिसाब से मिलाएंगी, तो हिसमें मिला लेती हैं, बारी कटी हुए मर्चा, डालती हैं आजवाइन, खल्दी पावडर, अच्छे से मैं मिला लेती हैं, अब इसको थोड़ा थोड़ा पानी करके डालेंगी, तो सारी समग्री मिला लेती हैं, अब चलते हैं, आपके जला जाती हैं, तो आग मेरी जल गई है, अब इस पर रखती हूं कराही, अब बेशन मेरी अच्छे से तयार हो चुका है, अब सरसो क तेल डालती है, तेल मेरा गरम हो चुका है, अब मैं चलती हूं, अब चालती हूं, तो दोस्तों, मैं पलड देती हूं दूसरे तरह, बारिस के मौसम में, चटपटे खाने की बहुत मन करता है, दोस्तों, आजकान सब्दी जो खाम बहुत ज्यादा फीवर होता है, दोस्तों, पकवडी है मारी बहुत अच्छे से हो चुकी है, अब इसको निकाल लेती हूं, अब फिर से इसको चान लेती हूं, तो दोस्तों, हमारे चैनल पर जो नए हो, तो लाइप करें, सस्क्राइब करना ना भूले, ताकि हमारे वेडियो असान तरीके से आप लोगों पास पहुंच जाए, तो दोस्तों, आज हमारे शान पर दोस्तों, तरदी जुखाम बहुत ज्यादा है, तो दोस्तों, इसलिए हमारी अवाग भी बदल गई है, तो दोस्तों, आप लोग समझ जाएंगे, तो दोस्तों, देखिए हमारी पकोडी कितनी अच्छी बनी हुई है, बहुत प्यारा, बहुत अच्छी कुरकुरे है, तो दोस्तों, तो अफे पकोड़ी में बढ़ पलड़ लेती है, तो पकोड़ी में बढ़ पलड़ लेती है, तो पकोड़ी मारी बहुत अच्छे से हो चुकी है, अब इसको निकाल लेती हूँ, तो दोस्तों पकोड़ी मारी बहुत अच्छे से बन चुकी है, तो पहले से हम अधरक, तमाटर, हरा मर्चा, सवाद अंसान ममक, पहले से चटनी बनाली एख tillो दोस्तों हमारे पकोड़ी बनके तयार हो चुका है, तो दोस्तों ऐक बर जरूर अपने घर पर बना के टडाये करें, दोस्तों खाने में में बहुत अच्छा आएगा, दोस्तों हमारा वे वम तब तब कर दिये बाइबाइबाइबाई